नमस्कार दोस्तों, मैं स्वाकत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में तुलसी के जड़, उसकी शाखाएं, पत्ती और बीज, सभी का अपना-पना महत्व है आम तोर पर घरों में दो तरह की तुलसी देखने को मिलती है एक जिसकी पत्तियों का रंग थोड़ा गहरा होता है और दूसरा जिसकी पत्तियों का रंग हलका होता है यौन रोगों की दवाईयां बनाने में तुलसी खास तौर पर इस्तमाल की जाती है चलिए आज के इस पैकेज में जानते हैं तुलसी के कुछ नायाब फाइदों के बारे में पुरुषों में शारीरिक कमजोरी होने पर तुलसी के बीच का इस्तमाल काफी फायदेमंद होता है इसके अलावा यौन दूरबलता और नपुनसकता में भी इसके बीच का नियमित इस्तमाल फायदेमंद रहता है अक्सर महिलाओं में पीरिट्स की अन्यमित्ता की शिकायत हो जाती है ऐसे में तुलसी के बीच का इस्तमाल करना फाइदे मंद होता है मासिक चक्र की अन्यमित्ता को दूर करने के लिए तुलसी के पत्तों का भी नियमित्त इस्तमाल किया जा सकता है अगर आपको सरडी या फिर हलका बुखार है तो मिश्री, काली मिल्च और तुलसी के पत्ते को पानी में अच्छी तरह से पका कर उसका काढ़ा पीने से फाइदा होता है आप चाहें तो इसकी गोलियां बना कर भी खा सकते हैं अगर आप दस्त से परेशान हैं तो तुलसी के पत्तों का इलाज आपको फाइदा देगा तुलसी के पत्तों को जीरे के साथ मिला कर पीस लीजिए इसके बाद उसे दिन में तीन से चार बार चाटते रहें ऐसा करने से दस्त रुख जाते हैं सांस की दुरगंद को दूर करने में भी तुलसी के पत्ते काफी फाइदेमंद होते हैं और नाचरल होने की वज़ह से इसका कोई साइज इफेक्ट भी नहीं होता है अगर आपके मूँ से बदबु आ रही हो तो तुलसी के कुछ पत्तों को चबा लीजिए ऐसा करने से दुरगंद चली जाती है अगर आपके कहीं चोट लग गई हो तो तुलसी के पत्ते को फिटकरी के साथ मिला कर लगाने से घाव जल्दी ही ठीक हो जाता है तुलसी में आंटी बाक्टिजिल तत्व होते हैं जो घाव को पकने नहीं देते इसके अलावा तुलसी के पत्ते को तेल में मिला कर लगाने से जलन भी कम होती है तुचा संबंधी रोगों में तुलसी खास कर फाइड़ेमंद है इसके इस्तमाल से कील मुहा से खत्म हो जाते हैं और चेहरा साफ होता है कई शोधों में तुलसी के बीच को कैंसर के इलाज के लिए भी कारगर बताया गया है हाला कि अभी तक इसकी कोई आधिकारिक पुष्टी नहीं हुई है लेकिन दोस्तों तुलसी वाकई में बहुत ही असरकारी और शिथी है अगर आपको हमारे विडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें